इस क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है कि find two numbers if the difference between them is 48 and their arithmetic mean exceeds their geometric mean by 18। तो सबसे पहला काम हम ये करते हैं कि जो नंबर्स है रिक्वायर्ड हम कंसिडर करते हैं कि चले वो ए बी है, ठीक है। आप एक्स वाई ले सकते हो, जो भी आप लेना चाहे। तो पहली जो कंडीशन पर हमारे पास है, इन्होंने कहा है कि इन दोनों नंबर्स का जो डिफरेंस है आ, तो वो 48 के बराबर है, ठीक है। तो अब पहली कंडीशन हम लिख लेंगे और पहली कंडीशन को फिर हम दूसरी कंडीशन में भी यूज़ करेंगे। पहली कंडीशन तो ज़्यादा आसान है, बस यही है कि दोनों का डिफरेंस जो हमारे पास है वो 48 के बराबर है, यानी कि ए माइनस बी 48 के बराबर होगा। हमारा काम क्या है कि हम इन दोनों ए बी को इन दो कंडीशंस की मदद से मालूम करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ तरतीब से ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। Their difference is equal to 48, यानी कि a minus b is equal to 48 और ए बराबर आ जाएगा 48 प्लस बी के। तो इससे हमारे पास एक इक्वेशन बन गया। ये इक्वेशन हम बचा कर रखेंगे सेकंड कंडीशन के लिए। सेकंड कंडीशन से फिर हम ये अगर उसमें हम यूज़ करें तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। इसको कह दिया मैंने इक्वेशन नंबर वन। अब आते हैं सेकंड कंडीशन की तरफ कि their arithmetic mean exceeds their geometric mean by 18, मतलब इन दोनों नंबर्स का जो अर्थमेटिक मीन है वो इनके ज्योमेट्रिक मीन से 18 ज़्यादा है, ठीक है। अब थोड़ा सा गौर करना है इस कंडीशन पर, अर्थमेटिक मीन ज़्यादा है किससे, ज्योमेट्रिक मीन से, और कितना ज़्यादा है, एटीन ज़्यादा है। तो हम अगर इक्वेशन बनाना चाहते हैं ना तो हमें दोनों को बराबर करना होगा। अब दोनों को बराबर दो तरीकों से किया जा सकता है। अर्थमेटिक मीन ज्योमेट्रिक से 18 ज़्यादा है, तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि अर्थमेटिक मीन को 18 कम कर दे तो फिर ज्योमेट्रिक के बराबर आ जाएगा, या हम ज्योमेट्रिक को 18 ज़्यादा कर दे तो अर्थमेटिक के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं ऐसे लिख रहा हूँ, दोनों को इक्वल करना है। इक्वल तभी हो सकता है कि आपके पास ज्योमेट्रिक मीन या तो arithmetic mean minus eighteen is equal to geometric mean कर दे, या arithmetic mean is equal to geometric mean plus eighteen कर दे, क्योंकि ज्योमेट्रिक मीन अर्थमेटिक से 18 कम था, तो जब मैं ज्योमेट्रिक के साथ 18 ऐड करूंगा तो अर्थमेटिक मीन के बराबर आ जाएगा। बस यही हमारे पास कंडीशन हो गई। अर्थमेटिक मीन का फार्मूला होता है a plus b divide by two, ये आपको पहले से पता होगा। ज्योमेट्रिक मीन का formula square root A B है, ठीक है। दोनों को मैंने लिख दिया, इक्वल साइन अपनी जगह पर रह जाएगा और प्लस 18 अपनी जगह पर। अब हम ऐसा करेंगे ना कि हमने जो पहले इक्वेशन से हमारे पास ए की वैल्यू 48 प्लस बी आई थी वो हम यहाँ पर यूज़ कर लेंगे, ठीक है। 48 प्लस बी को यहाँ पर यूज़ कर लेंगे तो हमारे पास आ, आसानी हो जाएगी इसमें। तो 48 प्लस बी दूसरा बी अपनी जगह डिवाइड बाई टू अपनी जगह, और यहाँ पर भी 48 प्लस बी इंटू बी रह जाएगा और स्क्वायर रूट अपनी जगह प्लस 18 को आप अपनी जगह पर रहने दो। तो 48 प्लस टू बी आ जाएगा यहाँ से, या टू बी प्लस फोर्टी एट लिख ले जिस तरह ठीक हो। और एटीन को भी इस तरफ ले आएंगे तो ये माइनस एटीन हो जाएगा। राइट साइड पर forty eight b plus b square पर स्क्वायर रूट रहने देते हैं। तो to be divide by two से हमारे पास बी आ जाएगा और फोर्टी एट बाई टू से ट्वेंटी फोर आता है, ट्वेंटी फोर से एटीन माइनस कर लेंगे तो हमारे पास बी प्लस सिक्स आ जाएगा। B square plus forty eight b को मैंने फिर भी अपनी जगह पर छोड़ दिया, तो बी प्लस सिक्स और राइट साइड पर जो है अपनी जगह। अब नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि हम ये स्क्वायर रूट ख़त्म करेंगे स्क्वायर से, दोनों साइड का स्क्वायर ले लेंगे तो बी प्लस सिक्स पर अलग स्क्वायर आ जाएगा और square root b square plus forty eight b से स्क्वायर रूट ख़त्म हो जाएगा। तो b plus six whole square is equal to b square plus forty eight b. Next step में a plus b whole square का फार्मूला ओपन कर लेंगे तो b square plus six square से थर्टी सिक्स और प्लस टू ए बी, तो two into six into b से ट्वेल्व बी आ जाएगा। चलो नेक्स्ट स्टेप में ट्वेल्व बी कर लेंगे और बी स्क्वायर और फोर्टी एट बी को दूसरी तरफ पर ले आते हैं तो ये दोनों माइनस में आ जाएंगे। तो b square b square cancel out, ठीक है, और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। <clears throat> थर्टी सिक्स अपनी जगह, ट्वेल्व बी अपनी जगह पर आ जाएगा, टू सिक्स आर ट्वेल्व बी हो जाएगा और माइनस फोर्टी एट बी, तो twelve b minus forty eight b से हमारे पास आ जाएगा minus thirty six b. Thirty six b को दूसरी तरफ ले जाएंगे, पॉजिटिव हो जाएगा और इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो बी की वैल्यू आएगी वो हमारे पास वन आ गई, क्योंकि थर्टी सिक्स से डिवीजन कर ले तो बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो जब बी वन आ गया तो पहला इक्वेशन आप लोग को याद होगा जो हमने डिराइव किया था, a is equal to forty eight plus b, तो a is equal to forty eight plus one हो जाएगा, ठीक है। इसको इक्वेशन वन में पुट कर लेते हैं, one this implies a is equal to forty eight plus b, b की जगह इसमें वन लगा लेंगे तो ए बराबर आ जाएगा फोर्टी एट प्लस वन के और फोर्टी एट प्लस वन बराबर किसके, फोर्टी नाइन के। तो ये हमारे पास ए और बी की वैल्यू हो गई। वो रिक्वायर्ड नंबर जो हम मालूम कर रहे थे वो मालूम हो गए। Numbers are one comma forty nine.